देखे थे वो ये फ लिखें कमेंट करें जो नहीं देखे थे वो नो विटा इतना करने के बाद जब कलास खतम हो जाएगी तो तुम चैनल की प्लेलिस्ट में जाना या चैनल पे जाना वीडियो सेक्सन में पार्ट नंबर 16 देख लेना उसमें सब अच्छे से बढ़ाया गय है कैसे लागू करते हैं सब चिखाया गया है तो इसके पीछे की सभी कलास जरूर देखें आज तक 16 कलास हो चुकी है यह सत्रवी कलास है ठीक है गोपी चंद परांजल मुकेस बिपिन अरसद वर्तिका अभिसेक मुझे जहां तक लग रहा है कि अधिकांस बच्चों ने देखा था पिछली कलास ठीक है तो जो नहीं देखे थे वो चैनल पे है जाके देख लेंगे कोई अन्य हेल्प चाहिए तो नीचे हेल्प लाइन चल रहा है उस पर कंटेक्ट कर लेना लेकिन दीन में बारा बज़े से चार बज़े के पहले बस उसके बाद नहीं चलो तो बच्चों फैस्ट कुश्चन है पहले तो इसका मूल मंत्र समझो क्या है इस प्रस्न में आप सभी क्लास नाइंथ का NCRT मैथ याद रखना NCRT है अगर आपके पास रियल वाली NCRT है तब राज जिप पर आधारित NCRT या फिर किसी राइटर की अधर से NCRT पर आधारित होगी तो उसमें नहीं मिलेगा लेकिन अगर मुख NCRT भूख है तो पैसे नंबर बावन खोल लो कुश्चन नंबर पहला कहता है पताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़नखंड X प्लस 1 है तो बच्चा निमनलिखित बहुपद में 5 से 6 बहुपद दिये हैं जिसमें तीफरा ये हैं हमें ये बताना है कि X प्लस 1 जो है ये छुटका हुआ जो है इसका बहुपद है वह गुड़नखंड है क्या है फैक्टर है जैसे कोई कहे कि सिद्ध करो कि तुम अपने पापा के बेटवा हो अब बता तुम कैसे सिद्ध करोगे मम्मी से पूच के कैसे सिद्ध करोगे उसका भी कई लाजिक कैसे दखने का अगर साइंस की देखें तो DNA टेस्ट होता है वैसे बोल चाल ये सामाण इंसानियत में देखें कि वह मम्मी तो बता हुए करेंगे किसके हो तो यह हर किसी पर लागू होता है तो मतलब हमारा यह समझने का कि इसमें कैसे समझेंगे वह तो मैं एक अदर से एकज सिराजपूद गुड़ इवनिंग देखो कि समझो मैथमेटिक्स में आते हैं एक छोटा सा और उदारण करते हैं कि अगर हम अब से तुमसे पूछें इधर साइड देखो समझो कि बच्चा ये बताओ सिध करो क्या संख्या 22 का एक गुड़नखंड दो है या नहीं सभी बच्चे बोलो यास या नो बताओ आप लोग बताओ क्या संख्या 22 का एक गुड़नखंड दो है अगर है तो बोल दो यास नहीं है तो बोल दो नो बोलो है या नहीं है तो बैया हो समझो यहां पर बाबू ये इसका गुड़नखंड 22 का दो जो है वो इसका चाच्चा हो छोटू चाच्चा से भाग करेंगे इनको ऐसे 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 हाँ उपर से दो उतारेंगे दो एक कम दो यह भी लपेट लेंगे जीरो आ जायेगा यह नहीं ले बनायेगा मतलब रिमाइंडर जीरो सेजफल जीरो अगर जीरो आ रहा है तो क्या है उसका एक बताओ तुम लोग सभी बच्चे ध्यान से समझो अगर मैं तुम से बोलूं कि यह बताओ चाच्चा संक्या 45 का एक गुड़नखंट 13 है बोलो कि देखो टॉपिक पर ही बात कर रहा हूं जब तक तुम पॉइंट को गहराई से नहीं समझोगे कुश्चन कुश्चन रटते रहो खोपड़ी पीटते रहो कुछ हिलने वाला नहीं है इसले समझ लो चाहे देशी उदारन से चाहे परदेशी उदारन से कैसे भी समझो तुम पॉइंट को समझो बस गोबिंद जी पेटा पढ़ाई कर लो पूसपा लता तुपॉइंट आफ रीडिंग कुनाल यादो म अनीना बर्मा दाजकुमार थिवारी थाई बेरिकूट थिवारी जी इसकर्मा जी ठीक है बर्मा थीक है इनको जब भाग करते हम तेरा से कटेंग पूरा-पूरा काएंगे ना तुम तो अलग बरहादरी से हो बनेगा नहीं ऐसे बात समझ रहे हो ना साज बहु को जगड़ा होता इनमें यह बराबर कभी भी जीरो होंगे नहीं तो अगर जीरो होंगे नहीं तो क्या है यह इसके गुणनखंड नहीं है तो भाई आहो बाबु हो यह सारा जो पचरा तुम्हें हम सुना रहे थे न वो इसको समझाने के लिए इसको समझाने के लिए तो वही तरीका लाके इसमें ढखेल दोगे रजा इसमें क्या करोगे इस बहुपद को बड़े वाले बहुपद को इस छुटकववा से भाग अगर भाग करने पर से ऑफल जीरो आया तो लिख दोगे हाँ X पलस वण इज आफ ऐक्टर आफ polynomial P of X P of X Hindi में बोलोगे X plus 1 दिये गे बहुपद P of X का एक गुड़न खंड है यहाँ P of X का मतलब है यह पूरा यह P of X का मतलब क्या है? यह पूरा इसका एक नाम रख दिया गया छोटा सा जैसे देखो कच्छा 10 में तुमारे 100 बच्चे हैं किसी का नाम पंका जाए, किसी का रोह नी है, किसी का मुकेस है, किसी का चुन्नू मुन्नू है बहुत सारे बच्चे हैं अलग अलग नाम है तुमारे सब का नाम तो आप टीचर बोल नहीं पाएगा वो क्या बोलेगा, क्लाफ नाइन्थ वाले लोंडे आजाओ जलती जलती समझ रहा हो ना, यह थोड़ा लेंगोज अलग हो गई ना तो क्लाफ नाइन्थ का मतलब सब आ जाएंगे ना तो उसी का मतलब यह यहां पे रखा गया, P of X P of X का मतलब यह सब, यह सब, ठीक है, तो चलो, तो बच्चों, यहां पे यह भी समझना हमें कि अगर हम X plus 1 को, oh sorry, X plus 1 से, यह, अगर हम यह करेंगे, तो भाईया हो, यह में कई लोग तो लटक जाएंगे, वह इसे मर जाएंगे, suicide कर लेंगे, क्योंकि यह होगा नहीं, यह थोड़ा बड़ा हो जाएगा, इस तरह से, है न, इस तरह से थोड़ा बड़ा हो जाएगा, तो, यह भी तरीका सही है, भाग करके तुम देख लो, अगर 0 आगया तो गुरंखंड है, नेता नहीं है, लेकिन यह मेथड बहुत लंबी भाग विदी होती है, इसलिए हम इसको त्याग देते हैं, क्योंकि हम इंडिया वाले हैं, जुकार खोजते हैं, परदान मंतरी से तर मुख्यमंतरी तक जुकार खोजता है, तो हम लोग इसको क्यों करेंगे, हम भी तो इंडिया के ही हैं, तो इसको नहीं करना है, हम लोग लगाएंगे सेस्फल पर्मिये, क्या लगाएंगे बाबु, हम लोग लगाएंगे सेस्फल पर्मिये, चलो, सेस्फल पर्मिये में हमें यह पूरा कहानी नहीं करनी पड़ेगी इतनी बड़ी मनोच समझ में आ रहा है मुकेश कुमार, रूपेश, अनूप, चिव, राजपूत, प्रिया, सर्मा, यादोजी, गेमिंग, सबको आ रहा बिट्टा है चलो अब यहां पर लिखेंगे सेस्फल पर्मिये से क्या लि जो छुटको हुआ था, उसको क्यू आफ एक्स के बराबर मान लिया चुटको हुआ का मतलब जो गुड़नखंड कहे रहा था उसमें है, सबके बुग में दिया है, हाँ, देखो, सेस्फल पर्मिये में क्या कहता बाई साहब क्यू आफ एक्स जो है, यह क्या होगा बाबू आफ इसी तरह सेस्फल पर्मिये की सहायता से ही हम आगे बढ़ेंगे, हमारे में नीचे जगा नहीं है, इस वज़ा से हम बगल में हल कर रहे हैं, तो तुमारे में अगर जगा है चचा तो तुम बगल में नहीं करना, नीचे ही करते जाना, अब यह जो यक्स का वैलू है, इसे लाके इसमें डखेल दोगे, पुट कर दोगे, अगर ये 0 हो जाता है, पूरा-पूरा, तो कहोगे कि X प्लस 1 जो है, इसका एक गुणनखंड है, और अगर 0 नहीं होता तो गुणनखंड नहीं है, तो चलो, P of 1 निकाल लेते हैं, माइनस 1 न, जहां पर X है, ध्यान दो ये, X है न, X की जगा माइनस 1, चलो, X का घाट 4 है, तो माइनस 1 का घाट 4 करोगे तुम, जिसे बोलेंगे, माइनस 1 का पावर 4, और फिर प्लस, ये 3 है, X का पावर 3 है न, यहां ध्यान दो, X का पावर 3 है न, बाबू, तो क्या करोगे, X की जगा पे माइनस 1 रखोगे, तो ये माइनस 1 का पावर 3 हो जाएगा, और प्लस, 3x का square है यह 3 ऐसे ही रहेगा x की जगा पे minus 1 का square plus यह minus 1 और plus यह 1 यह पूरी कहानी है इनको हल कर लो सत्यम एजेंट गेमिंग पच्चा समझ में आ रहा राजा कुछ हारा रहा है कि नहीं से देखे जा रहा है हो बस आ रहा है ना चलो देखो बीच बीच से सामने से हटता हूँ तो तुम इस क्रीन साट ले लिया करो अब देखो भाईया वन का कितना बार भी तुम घात लगा दो वो वन ही रहेगा यह वैसे है बुडवा को चाह इतना में मिसरी दूद गी पिला दो जवान नहीं होगा अब 16 साल के जवान हो जायेगा तो फिलाल किसोरा वस्ता में हो गया मान लो तो जो बुडवा बुडवा ही रहेगा चाह इतना तेल मसाला लगाओ जैसे देसी कहावत है कूकुर दो यह बच्छिया नहीं बना तो वही तरह इसकी हाल है कि माइनस वन है या प्लस वन है इसक कभी बदलने वाले हैं नहीं अब देखो आगे समझो देखो तुम लोगों को हमारी कोशिस है कि नींद ना है इसलिए थोड़ा मजा की अंदाज में भी बताना पड़ता है नहीं तुम सोने भी लगते हो ना यह प्लस हाँ एक चीज यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट स कि अगर वह उन है मालो हमने ओन पर ए से माललिया कोई भी नंबर है अगर उसकी घात बच्चा सम है क्या है उसकी घात कोई समसंख्या है सियान से समझ लो पढ़ना है आगे तो नहीं पढ़ना है तो फिर ऐसे पटकते रहोगे होगा कुछ नहीं तो अगर उसकी घाज सम संक्या बेटा अंदर में वह माइनस है चाहे वह संक्या 2 है 5 है 8 है 1 है कुछ भी है तो उसका जो फाइनल अंसर हमेंसे प्लस में आएगा क्या आएगा प्लस में आएगा किवल यह समझो बास बाकी नहीं ठीक है जैसे उदारण देख लो अगर माइनस वन का घाज चार है तो चार एक सम संक्यायत इसका अंसर प्लस वनाएगा समझ रहे हो ना और अगर कोई एक संक्या मानलो ए है इसकी घाद बिसम है क्या है बिसम है जयान देना अंदर में संक्या माइनस होगी याद रखना इसको नहीं तो ऐसे कहे तो सम बिसम है तो प्लस माइनस हो जाए नहीं अंदर में संक्या माइनस रहेगी जैसे यहां माइन में इस बात को याद कर लो कंठस्त कर लो दिमाग में बसा लो खोपड़ी में रख लो नहीं तो फिर इसी में कंफ्यूज हो जाओ गए इसमें जहां थोड़ा सा चिन्द मिश्टेक हुआ तुम गिरे साधानी हटी तुर घटना घटी एक चिन्द गडबड हुआ तुमारा उत्तर गलत हुआ फिर पेक चिन्द जैसे एक चोटी सी चिंगारी बहुत बड़ी बिल्डिंग को जला देती न वसे यहां एक चोटा सा चिन्द तुमारी कुष्चन माटी कर देगा फढ़ लो ज्यादा न उड़ो फढ़ लो अभी बहुत टाइम है उड़ने का देखो समझो यह वन हो जाएगा इस तरह पर यह माइनस वन हो जाएगा और माइनस वन का तीन में गुड़ा करोगे बिटा तो बच्चा माइनस और प्लस यह माइनस हो जाएगा अब मैं फिर तुम्हें जाने दो जो नहीं समझ रहे हो तो फिर जाओ मुझे क्या करना है यह तिन हो जाएगा यह माइनस वन उन फिल प्लस हो हो हुआ शाव ही अच्छा सभी बच्च यह बताओ इसमें से कितने लोगों को समझ में आ रहा है हाँ जल्दी कर दाइग है इस में से कितने कि यह समझ में है प्लस में ये एक है है प्लस में एक है तेन दो पाँच तो उन्हें भगवान भी न सिखा पाएगा अभी तुम्हेरी यहां एक आख देख रहे न पूरा देखो गए भी स्क्रीन साट ले लो चलो स्क्रीन साट ले लो PLP म्यूजिक राजस्थानी पेटँ तुम्हारा नाम इतना अच्छा है तुम्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा है ससी वर्मा, शिकंदर, कुस्पलता बहुत अच्छे बच्चे अच्छे अच्छे यह बताओ तुम लो कलासवा काई नहीं सेर कर रहे हो भई लाइक भी नहीं कर रहे हो इसका स्क्रिन सार्ट लो मैं इसका फाइनल आंसर कर देता हूँ फिर मैं तुम्हारा बताता हूँ चलो क्लास को सेर करो ऐसे मज़ा नहीं हा रही दिल न तोड़ो बाई एकदम एकदम न तोड़ो देखो यहाँ पर लिखो यही तना आ गया न आब यहाँ पर लिखो चुकि सेसफल सुनने नहीं है आता हा उसके बाद दिए गे बहुपद दिए गे बहुपद पी आफ एक्स का एक पुरन खंड नहीं है कि समझ मैं है न एक बार फिर से सुन लो मैं बता दे रहा हूं यह अंसर लिखने के बाद छोड़ना मत लिखना जरूरी है लिखना जरूरी है देखो क्या लिखोगे लिखोगे चूकी यह चूकी का चिन्ने ऊपर दूठी बिंदी नीचे एक ठी सेसफल सुनने नहीं है चूकी सेसफल सुनने नहीं है आता हा एक्स प्लस वन दिए गे बहुपद पी आफ एक्स पी आफ एक्स का मतलब यह लिखना यह का एक गुड़न खंड नहीं है चाप लो चलो क्या इसको लिखने के बाद बाबू इस कलास को सेर कर दो भाईया ऐसे मजा नहीं आ रही यार प्यारे जल्दी से आप लोग इस कलास को सेर कर दो नहीं आर ऐसे देखो ब पच्चे सेर कर दो और एक चीज़ सुन लो भाई ये कलास परतेक साम को साथ बज़ कर 15 मिनट से अभी इस चैनल पर हो रही है बाकि इस कलास का टाइम है साम को साथ बज़े लेकिन चैनल अभी बदला है कुछ दिन के लिए तो इस वज़ा से थोड़ा सा बदला टाइम आपक जलो देखो बच्चा स्क्रीन साथ ले लिया करो ठीक है इस स्क्रीन साथ ले लिया करो क्योंकि यहां पर हम छापने का टाइम नहीं दे सकते हैं माफी चाहते हैं चापो गे जब तक तब तक टाइम दिज जायेगा तो वाट्स अप यादो जी आप आ गए आपी का तो इंतजार था आई ये ऐसे यार वो मुझे तो बनता है नहीं आई ये आपका इंतजार था है ना लेकिन अब नहीं है अब खतम हो गया चलो क्योंकि आ गए न तो खतम हो गया यह आपका हो गया थर्ड पार्ट इसमें कब फोर नंबर कौन कौन कर लेगा और पार्ट कौन कौन कर लेगा परंजलतिवारी कर लोगे बच्चा एकसरसाइज 2.4 कुश्चन नंबर फाइस्ट का पार्ट नंबर फोर कौन कौन कर लेगा बोलो हां कर पाओगे की नहीं रूबी दुबेदी लिख रही हाई हीना बेवी ए बेवी का बच्चा पढ़ लो नहीं जान लो फिर आगे क्या होने वाला है पिर ऐसे दूसरें को बेवी बोलोगे अपना तो बेवी आएगा नहीं पढ़ लो जिससे तुम्हारा भी कुछ बेवस्ता हो जाए चलो कर लोगे ना देखो सिंपल सा जैसे इसको थार्ड वाला करें हो वैसे फोर वाला भी कर लोगे है जैसे थार्ड इंटरनेट डिस्कनेक्ट हुआ है यह सब इतने नलायक टाइप के वच्चे हैं कि मैंने क्या बोलूं एको लाइट नहीं है बहुत कम लाइट है बूच जैसे दिख रहा हूं ना मैं लाइट चली गई फोड़ा सा रुक जह जाो छिए कि मैं आपकी बात सुन रहा हूं आप बिलकुल परेशान ना रहा है । ठरेकर मैं स समझ की बात सुन रहा हूं हमारा कोर्स भी आगे बढ़ना चाहिए ना अब तुम मानलों 200 लोग देख रहे हो 100 लोग देख रहे हो सब लोग बातचीत कर रहे हो कोई टॉपिक पे हम बीच बीच में तुमको टूकेंगे हैं पढ़ ले पढ़ ले तुम पढ़ोगे हैं नहीं कम से कम जो पढ़ रहे हैं क्योंको पता है कोई वेकैंसी आती है आती है फाम पढ़ते हैं एक लाख-दफ लाख मिलती नोकरी सब लोग को है बाकी लोग चेचा लोग इसे चाटा कर रहे हैं देखा कर रहे हैं कुछ होता है नहीं हां समझ रहे हो न तो इसलिए मैंने बोल रहा हूं करना जिसको है उस ठीक है इन्हें ब्लाक करते जाओ अच्छा रहेगा मैं बता दे रहा हूं अब ब्लाक कर दो ठीक है कोई दिक्कत भी तो लाइट चली गए थी इंटरनेट डिसकनेक्ट हो गया था अब फिर से हो रहा है ठीक है समझ रहा हूं न मुकेस को ब्लाक कर दो एकदम से पर्मानेंट मुकेस कुमार को पर्मानेंट ब्लाक कर दो बाई इनको दुबारान ब्लाक निकरना चलो तो यह आपका हो गया था, थार्ड पार्ट हो गया था बच्चा, फोर पार्ट पे हम लोग बात कर रहे थे, कौन कौन कर लेगा, फोर पार्ट आप लोगों ने बोला कि नहीं कर पाएंगे, कुछ लोग कुछ लोग बोल रहें कर पाएंगे, तो चलो हमारी तो जिम्मेदारी हम तो करवाएंगे तो मैं फोर पार्ट भी करवा दे रहा हूं इसमें अंडर रूट वगयरा लगा है तो यह रूट वगयरा देखके थोड़ी सी धड़कन बढ़ रही है इसलिए मैं इसको करवा दे रहा हूं लिखो चौथा पार्ट लिखो बच्चा एक्स का पावर फूर कि अभी बच्चे लिखो ऐसे मजा नहीं आ रही हां तुरंद लिखो कि एक्स की पावर फूर कि एक मिनट डूग जबाई फूर पार्ट कहां गया और नहीं यह थ्री है न रुख जाओ कुईस्चन देखने तो नहीं तो कुछ और हो जाएगा तो फिर तुम लोग कहोगे मिल नहीं रहा है यह क्स का पावर थृ है माइनस यह क्स का स्क्वाईर माइनस यह तू प्लस अंडर रूट टू इंटू एक्स प्लस अंडर रूट टू तो बच्चों यह बताना है आपको क्या इस बहुपद का एक गुड़नखंड एक्स प्लस वन है बताए आप लोगों को बताना है क्या इस बहुपद का एक गुड़नखंड एक्स प्लस वन है बोलो है या नहीं है यह को सारी परकिरिया वैसे ही करनी है सारा मंतर वही लगाना है बस किवल कुष्टेन अलग हो गया है प्रसन अलग हो गया बाकी सब ऐसे ही करना है समझ में आ रहा बच्चा मनोज सिंग तुम डाल डाल तो हम पात पात समझ रहा हो ना मैं तुम्हारा हर एक कमेंट देख रहा हूं तुम डिलीट वहले कर रहा हूं और मैं तुमको डिलीट करने वाला हूं चैनल से जल्दी कि देखो बहुत से बच्चे बता रहे हैं नो देखो बेटा कुछ अपने से कोसिस करो सभी कुछ होने वाला देखो फर्स्ट कोईशन में चार पार्ट था मैंने तुम्हें एक बताया दो बताया तीन बताया चौथा तुम्हें खुद से करना है लेकिन मैं बताई देता सार्ट कट में इसको बहुत डीटियल में नहीं करूंगा ठीक है डीटियल में नहीं करूंगा जो बच्चे डीटियल में चाहते हैं वो तीसरा पार्ट देखें उसी तरह हो जाएगा देखो इसका कह रहा है कि एक गुडणखंड है या नहीं है तो सबसे पहले हम पी आफ x के बराबर मान लेंगे, तीक है? नीचे लिखेंगे सेस्पल पर्मिये से पूरा डीटियल में कर राण नोट कर लो कि वहां आप fx इक्वल x प्लच फलस वन पार सेस्पल पर्मिये से इसको 0 के बराबर करते हैं, यह हमारा सेस्पल पर्मिये होता है इसका मान एक्स प्लस वन है तो बैटा यह यह का बैलू माइनस वन हैगा माइनस वन हैगा समझ में आया अब यह जो माइनस वन है इसे दिए गे मुखे भुपद में यानी बढ़का लंबा वाले में रख दोगे अगर सब 0 हो गया तो लिख दोगे एक्स प्लस वन दिएगे बहुपद पी आफ एक्स का एक गुड़न खंड है अगर जीरो नहीं हुआ तो लिख दोगे नहीं है बस इतना ही करना है तौरव अधित्य कुमार बेटा पढ़ाई कर लो अधित्य कुमार तुम्हें लाइश्ट वार्निंग है बच्चा नहीं तुम्हें ना हम बहुत दूर बेजने वाले इस कलास से पढ़ लो पढ़ लो क्यों अपने माबाप के साथ साथ अपना भी बरबाद कर रहे हो पढ़ लो अब क्या करेंगे यह मान हम यहां रख देंगे नेक्स्ट लाइन में करो इसके नीचे जगा है तो कर लो नहीं तो आगे करो क्या करोगे पी आप माइनस वन इक्वल उधर नहीं दिख रहा होगा ना मुझे लग रहे है मैं एक बार में नहीं दिखा सकता हूँ क्या दिखा दूँगा ठीक है रुखो समझो यहां से थोड़ा से रुको उधर साइड में थोड़ा कम जगा है मुझे इदर और इससे खीचना था ठीक है मैं यहां से करता हूँ तो देखो बच्चा उसके बाद यहां करो जहां जहां पर यक्स है यह मुक की क्वेशन है ना या इसको ले लो यह भी वही है यह सनी को माइनस-1 रखोगे डरको गे मायनस-1 रखोगे यक्स की जग्या पर तो पिया भी माय इस ऊंटियो यह न्यक्स-1 को मावा हैं इस से थोड़ा सा मीटा हुआ है फिर से लेलो चलो 2 प्लस अंडर रूट 2 है बुक लिये हो तो तुम्हें दिखी रहा होगा इसमें तो कुछ करना है नहीं यह जैसे हैं इनको ऐसे लिख दो यहां पर यक्स है तो यक्स की जगा पर माइनस 1 यह नहीं इसमें माइनस 1 से गुड़ा होगा और प्लस अंडर रूट 2 इसको हल करना है पूरा जहां तक दिख रहा है मुझे यह बताओ क्या इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं क्या इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं आएगा देखो समझो अगर हम माइनस 1 का क्यूब करेंगे अभी अभी मैंने concept बताया था पिछले class question में तो यह इसका answer minus 1 आएगा कैसे आएगा अभी मैंने third partner बताया अभी यह minus 1 का square करो बेटे तो प्लस हो जाएगा और बीच में माइनस है तो यह माइनस ही रहेगा इस तरह से यह आपका इतना बनेगा और यह minus 1 इसका गुड़ा ऐसे ही कर दो प्लस अंडर उट दो अब देखो minus 1 का इसमें अंदर में गुड़ा करना है सब में फुल मिला करके तुम ऐसे भी देखो और सोचो और समझो इन दूइनों को तो जोड़ देंगे हम इनको थोड़ा थोड़ा इदर खीचते लाओ जगा है तो फिर छोड़ो मत अच्छा एक बात बताओ सभी बच्चे क्या यह 0 आएगा कि नहीं आएगा हुआ बताओ क्या यह सुनने आएगा कि नहीं आएगा हल करके भाई कर लो नहीं आ रहाHave मुझे क्यो परइसान कर रहे हो ही तो तो तुम करें लोगे हां बुझे क्यों परइसान कर रहे हो इतना कर लोगे न देखो अब ये माइनस वन माइनस वन जुड़ जाएगा बैटा तो ये माइनस का दो हो जाएगा आपका और वन का इसमें मल्टिपल करना अंदर में किन माइनस है तो भाईया ये माइनस दू हो जाएगा ये क्या हो जाएगा बैटा माइनस दू हो जाएगा तारी पर क्रिया करूँ क्या, क्या मतलब है करने से, फुल मिला करके यहां से हमें पता चल रहा है कि यह 0 नहीं होगा, लेकिन तुम्हें clear पता होना चाहिए, यह नहीं कि फरजी यह लिख दो, यह 0 के बराबर नहीं आएगा, मैं इस वह हल नहीं करूँगा, इस पर time based करने से कोई मतलब है नहीं, ठीक है, तो इस पर तुम छोड़ भी सकते हो अगर तुम्हें पता चल गया कि वह 0 नहीं होगा, नीचे लिखोगे अता, अता नहीं यह से लिखोगे, चूकि, चूकि सेसफल, 0 नहीं है, या सुनने, नहीं है, अता, अता, इसको लिखो जो मैं लिख र यहा तक करने के बाद में नीचे लिखो, चूकि सेसफल सुनने नहीं है, अता, अता, एक्स प्लस वन, या डिये गये बहुपद, दिये गये बहुपद, उसके बार लिखना यह, पी आफ एक्स, P of X का एक गुड़न खंड नहीं है बस हो गया चुकि सेसफल सुने नहीं है आता है X plus 1 दिये गए बहुपद P of X का एक गुड़न खंड नहीं है UK Games बेटा पढ़ लो पढ़ लो बेटा पढ़ लो राजा पढ़ लो मीना वर्मा Educational Gaming गोपी चंद कुछ समझ में आ रहा गोपी चलो इसको मिटाता हूँ ठीक है इस स्क्रीन साट ले लिया करो मैं सामने से बीच बीच में देखो हटता रहता हूँ जैसे मैं सामने से हटूं कुछ भी लिख करके उसका तुरंत स्क्रीन साट ले लो जो मैं बोलता हूँ लिखो फिर उतना ही लिखा करो साथ में बस बाकी स्क्रीन साट ले लो जब कलास खतम हो जाए तो बैट के लिखो प्यार से अराम से ठीक है गूड है न सब कुछ अगर आप नाइंथ में नहीं है तो आपको नोट करने की वैसे जरूरत नहीं है फिर भी लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं है देखिए कुष्टन नंबर सिकेंड अच्छा एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चों के पास NCRT बुक है मैं एक पोलिंग करूँगा आपसे निवेदन है कोई जायेगा नहीं बस एक मिनट के लिए मैं पोलिंग करूँगा एक मिनट के लिए थोड़ा सा रुख जाओ मैं एक कुष्टन पोस्ट करना हूँ उस पर आप लोग यह से अनो करना क्या आपके पास N-C-E-R-T चाहे वो इंग्लिस में हो या हिंदी में बुक है हाँ देखो जिनके पास में कोई प्राइबेट की बुक होगी N-C-E-R-T पर अधारित होगी वो नो करेंगे ठीक है वो क्या करेंगे नो करेंगे आप लोग बताओ क्या आपके पास N-C-E-R-T बुक है मैंने एक पोलिंग किया सायद पता नहीं क्यूश्चन गया की नहीं गया आँ गया है ठीक है तो बेटा सभी जल्दी से वोट करो यास या नो आपके स्क्रीन पे एक क्यूश्चन आया होगा उसमें आपको यास या नो पर क्लिक करना है अगर आपके पास मुख N-C-E-R-T अब इस करना अगर मनोहर वनोहर परकासान है राजीव परकासान है लक्षमी परकासान है तो नो करना हाँ लेकिन समझो मतलब पाठे करम सब में वही है बेटा ठीक है मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ कि जिनके पास तो मुख N-C-E-R-T उनमें डारेक्ट मिलेगा मुख N-C-E-R-T वालों में से डारेक्ट कुष्चन मिलेगा डारेक्ट मैच करेगा कुष्चन, कॉइंट, घाद, नमबर सब मैच करेगा लेकिन जिनकी प्राइबेट बुके हैं अलग तरह की राइटर की उनमें थोड़ा सा आगे पीछे होगा समझदार लोग कर लेंगे उसमें भी मुझे लग रहा है सो बच्चों ने वोट कर आभी तक सो बच्चों में से लगबग 80% NCRT वाले हैं ठीक है खुशी की बात है उनकी बुक में डारेक्ट मिल रहा है चलो ठीक है ठीक है संतुष्टी की बात है चलो तो ठीक है बच्चा बहुत अच्छे बेरी बेरे गर्ड बेरी गुड बेरी गुड है ठीक है तो यह आपका इक्सरसाइज 2.4 कलाफ 9 का NCRT बुक का बेटा 1st कुश्चन हो गया 2nd कुश्चन पढ़ो आप लोग 2nd कुश्चन पढ़ो सभी बच्चे जल्दी पढ़ो देर ना करो चलो पढ़ो 2nd कुश्चन पढ़ो क्या लिखा है 2nd कुश्चन किसी लिए तो पूछा बुक लिए हो कि नहीं लिए हो चाच्चा लोग 2nd कुश्चन पढ़ो देखो क्या कहता है कहरा कि गुडनखंड पर में लागू करके बताईए निमनलिखीत इस्थितियों में से पर तेक इस्थिति में G of X G of X P of X का एक गुडनखंड है कुछ समझ रहे हो चाच्चा लोग कुश्चन नंबर सिकेंड पढ़ो किताब लिए रो तभी समझ में आएगा अभी ने किताब के पल ले ना पढ़ेगा यहां सतनाराण भगवान की कता नहीं हो रहे इक ओम नमासिवा कर रहे हो किताब लेके आना रोज चलू आगे बात करते हैं कि कहरा कि गुडनखंड परमिये मतलब फैक्टर थेवरम एपलाई करिए और बताइए कि निम्नलिकित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में G of X G of X का मतलब ऐसे है इसे इसे जी आफ एक्स बोलते है G of X P of X का एक गुडनखंड है देखो जितना वजाई करें पहले को इस्चन में न उतना एम्य करना है सब कुछ वही करना है सब कुछ वही करना है Rupes को बलाक कर दो भगया Rupes को बलाक कर दो एकदम से बलाक कर दो इसे अब दुबारा से अनबलाक नहीं करना ये नलायक पता नहीं कैसे पैदा हो गया इसके मा बाब पच्टा रहे हों ग़ी पता नी कहा से आ गया कितना भी समझालो इन spending गुल में बेटा पड़ लो अजो ये बात करते हैं कुश्चन पर आते हैं मुख्य पॉइंट पे देखा बेटा यहां पर कुश्चन जो दिया है ना पहला पार्ट यह पी आफ यक्स दिया है कि लिखो फटापट कि अर्ट टू एक्स का क्यूब प्लस कि एक्स स्कॉयर माइनस दो एक्स कि एक्स का स्कॉयर माइनस दो एक्स माइनस वन यह दिया है यह क्या दिया आपका यह पी आफ एक्स दिया है क्या दिया भाईया यह पी आफ एक्स दिया बाबु इसमें जी आफ एक्स भी दिया है यक्स प्लस वन दिया है कह रहा कि गुड़नखंड परमिये लागू करो आप भागफल वो सेसफल परमिये भूल जाओ वो हो गई पुरानी कहानी अब एक नई मुसीबत है उस मुसीबत का नाम है गुड़नखंड परमिये गुड़नखंड पर्मिये में बताया हूं कि नहीं तुम लोग को पताया हूं कि नहीं अब पहले तो तुमको गुड़नखंड पर्मिये सीखना है क्या है ये तभी आगे बात कर पाओगे तभी आगे बात कर पाओगे देखो पहले कोई नियम बिधान उसे तुम समझोगे ना तभी तुम आगे उसको अप्लाई करोगे तुमको पता ही नहीं क्या है तो कैसे जानोगे कोई कहे कि बाया जाओ फलाने अंकल को बुलाए लाओ अब तुम फलाने अंकल का थोबड़े नहीं देखे हो कईसे हैं तो कईसको बुलाओगे नहीं भुला पाओगे न पहले उनको देखोगे पहिचानोगे यहां फलाने अंकल हैं बड़े खतरनाक हैं बड़ा बड़ा मोच रखाके बड़े खतरनाक टाइप के हैं तो तुम एक दिन देख लिए तो जान जाओगे अगले दिन तो पहले देखो इनको पहले सीखोगे तब जान पाओगे कैसे होगा चलो यह कुश्चन तो बाद में होगा पहले अब तुम लोग हेडिंग डालो बिटा खेडिंग डालो गुड़न खंड पर मिये यह बहुत इंप्वाटेंट फैक्टर है समाझे लो पॉड़न खंड पर मिये खेडिंग डालो कंटी बबली पढ़लो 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 अपाच नहीं करेगा पढ़लो मुझे लग रहा ज्यादा टाइम हो रहा है का गुड़नखंड पर मिये लिख लिया और यह भीगा हुआ है यहां पर रूपेज दास बेटा तुम दूसरी आडिस आ गए तो बच्चा हमारे पास बहुत सारा आप्सन है तुम्हारे जैसे ना लाइकों को बला करने का चलो ठीक है गुड़नखंड पर मिये लिखो कोईश्टक में लिखो फईक्टर तेवरं लिखो फईक्टर ठेवरं तैल कोगे इस आइक टर्थेव रंं कैसे होगा स्पेलिंग साही है है तेवरं ऐसे हो था है पड़नखंड पर मिये कितने बच्चे जानते हैं बोलो यास याउ नो रजनेश को भी बलाक कर देंगे अभी डांट वरी रजनेश बेटा सुधर जाओ जहां भी हो तुम जहां भी हो सुधर जाओ नहीं तो हमारी नजर पड़ेगी न तो गड़बड हो जाओगे पढ़ लो यार क्यों बरबाद कर रहे हो अपने आपको भी और गरवालों के सपने सब कुछ क्यों मट्टी में मिला रहे हो क्यों आखित चाहते हो एकदम से बरबाद कर देना पढ़ लो देखो गुड़नखंड परमिये क्या होता जैसे भागफल परमिये है उसी तरह से गुडनखंड पर मिये हैं इसि में थोड़ा सा अंतर होता है जादा नहीं होता है उसमें सेस्फल मुख्य रूप से पॉइंट होता है इस्में में सेज्फल होता ही नहीं है बस मतलाbas एक बंदर है पूच वाला अरे एक विना पूछ वाला इंसान है बस इतना अंतर है वाकि सकल बनावट सब होई है ठीक है चलो ठीक है तो बच्चा गुडनखंड परमिये क्या है किताब लिये होना सभी जो बच्चे किताब लिये हैं किताब खोलो किताब कोलो मैं पेज नंबर बतारा हूं उस पे देखो लिखा है उसे देखों गें तब वहतर होगा बच्चा किताब कोलो किताब में देखो किताब में देखो पेज नमबर 48 ठीक है पेज नमबर 48 खोलो वहाँ पे तुम्हें मिल जाया का गुलनखंड पर्मिये बोलो है की नहीं यहां से समझो अगर हम मोटा मोटा बात करें तो गुलनखंड पर्मिये तो सिर्फ इतना ही है कितना है पी आफ एक से इक्वल एक्स माइनस ए और इंटू क्यू आफ एक्स यह गुणनखंड पर्मिये सिर्फ इतना ही है लेकिन इसकी पूरी कहानी आपको मुझे समझाना पड़ेगा नहीं तो तुम इससे कुछ समझ में ना पाओगे इससे कुछ न समझ पाओगे और इसका परियोग भी तुम्हें क्विश्चन में डारेक्ट ऐसे नहीं करना है इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा पूरा कंसेप्ट सीखना पड़ेगा अच्छे से तभी हो पाएगा ठीक है तो गुड़नखंड परमिया आप लोग हेडिंग डाल दो और आज का टाइम उसे लग रहाए आठ बच गया 45 मिनट कलास हो गई है ओबर होता है तो बच्चा कल इसको करवाएंगे आप लोग एक्साइटेड हो मुझे पता है कोई दिक्कत नहीं है तो बाबु इसको कल हम करवाएंगे गुड़नखंड परमिये आप लोग याद रखना जैसे कलास में आना गुड़नखंड परमिये करना तो आप यह बताओ कल की कलास कौन-कौन देखा था कल की कलास सब लोगों देखे थे कि नहीं कुछ बच्चे जो कमेंट नहीं कर पा रहें तुम चैनल सब्सक्राइब कर लो जिससे कमेंट कर पाओ ठीक है चैनल सब्सक्राइब कर लो जिससे कमेंट कर पाओ कि स्पोर्ट गेमिंग पढ़ाई कर लो रजा पढ़ाई कर लो अच्छा रहेगा सचीन काय को परिसान हो तो बंद कर जाए कलास फिर अच्छा एक बात बताओ कौन-कौन कहां से जुड़ा है जल्दी बता दो बॉर्ण मजा आता है अपना जीला बता दो राज्ज कौन सा है जल्दी बताओ जैसे कलास आपकी परियाग राज उत्तर पर्देश से होती है आप अपना जीला राज्ज बताओ चलो मैं थोड़ा सा तुमसे आपर बात करता हूं मतलब कि वह क्या है डेली सा तुमसे जाने क्वाइन कर स्थेशन है इस से नाम है न क्यों से नाम्यर्ण परmaств टेशन कर कि क्या है पर सेंडिन आप में लिंक दे रहा हूं कमेंट बाक्स में उस पर जाकर के तुम तुरंत देख लो अगर तुम्हें नहीं पथा कि टेलीगराम क्या है टेलीगराम चैनल कैसे जुआइन करते हैं तो मैं एक लिंक दे रहा हूँ उस पे क्लिक करके जाके तुरन देख लो और जुआइन कर लो जितनी भी कलास चलती है इसमें सब की लिंक मिलती है तुमें ठीक है सारी कलास की लिंक मिलती है इस पर टेलीगराम पर सारा पीडिया फाइल मिलता है सारा नोट्स मिलता है यह लिंक जो दे रहा हूं इस पर किलिक करके जाके देख लो कि टेलीगराम चैनल क्या है ठीक है जाके देख लेना सभी बच्चे डिस्क्रेप्शन में भी लिंक म झालो!